सब राष्ट की नई उचाईयों के साथ देश को और मजबूती बनाने के लिए तिरंगे को आनबांसान के साथ आजादी से लहराने दे सबी देश्वासियों को 26 जनौरी 2022 की सुब उसर पर हार्दी सुब कामना है आज सबी देश्वासियों का दिन है उत्तर परदेश में आज अस्था अपना दिवस और उसके बाद बाली का दिवस मनाय जा रहा है हर बच्ची और लड़कियों और बिधिन सभी बूढे बच्चे पहला है सभी आज खुसियों से लवलेज है जैसा कि आप जाते हैं कि 24 जनौरी 1950 को उत्तर परदेश का नाम करण किया गया था अनेके नामों से भी उत्तर परदेश का रहा जाता था लेकिन जब से 24 जनौरी 1950 में उत्तर परदेश का नाम रखा गया तब से हर जगह हर दिली से सटा हुआ जो है राज्य उत्तर परदेश का नाम बड़े हर सुलास के लिए लिया जाने लगा या कांगजों में भी इसका पचार परस्ता पेजिसे उनी लगा उत्तर परदेश के पूर्व राज्य पाल राम नाइक की या सरवच पहल पर हर वर्ष उत्तर परदेश दिवस मनाने का पस्ताव रखा गया आपको बताते चलो की या दिवस पिछले चार वर्षों के रसक में मनाया जाने लगा है या राज्य पिछले चार वर्षों के इस तो हम सब अपनी भात्तेता और अपनी प्रप्रा को सुधुर्ण बनाने के लिए खुशियों का नया पर्व या नेमाण करना चाहिए नहीं खुशी नहीं उमन के साथ हमारे उतरपरदेश के लोग आज जोई 24 जनुरी 2022 को खुशियों के साथ मना रहे हैं वैसे हम सब उतरी भारत का गौरों बहुत हिमात पूर राज्य उतरपरदेश की पैचान देजिन के तस्तनों से ही लिया जाता है इसकी पैचान सदियों पुरान रहा है भगवान विराइबान है इसी उतरपरदेश के राज्य में जैसा कि आप जानते हैं तीर्थस्तनों का सबसे बड़ा संगम प्रियाग राज आयोध्या कासी और या बहुत सारे ऐसे तीर्थस्तन है हमारे भारत में कि यह संगम एक दूसरे एक दूसरे बैक्ति की एकता अखंता और भाई-चारे का संदेश देती है यहां पर अनेग भगवान विराजबान है जो कि आप समझ सकते हैं कि उतर परदेश की धर्थी कितनी पविष्ट है यहां राज्य की अपनी अलग पहचान है और आज यह उतर परदेश अपने त्याव है और तब परप्रा सांस्कितिक बोल्चान की अनोथी प्रित रिवा और यहां का मौसम बहुत ही आनंदी मैं है और जो है मौसम खुष दिल है और यहां मौसम का धर्थी पर पठारी छेत्र हमारा उतर परदेश आता है उतर परदेश का परदेश बना जाता है आज 24 जनुरी 2022 है और उतर परदेश बार्थी अस्तापना दिवास पढ़े हार फुष के साथ मुष्यों के साथ मना हैं एक क्ष recommendations एकस मिलें फाय paradise और जोसly अग्यों चानदी अभी समझते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि उतर परदेश फुष का परदेश माना जाता है और वही बरमात पूर स्थान भी इसका रहा है या सदियों से रहा है और हमेशा अनंत काल से भी इसका रही है जैसा कि आप जानते हैं कि यह तीर्थस्तर जबसे बड़ा प्र्यागराज कासी और यह सभी को भुपावना के तर्फ पर सभी को बुलाती है तो यह है तीर्थस्तर का सभी परंपराओं के साथ आगे बढ़ती है यहां कि गोली भासी हीदन मिठास है प्यारा था पढ़े बढ़ों का अधर होता है और सभी का माद सम्मान के साथ नमस्कार किया जाता है यह हमारा उत्तर प्रदेश आज 24 जनौरी 2022 को आप सभी उत्तर प्रदेश वासियों के निवासियों को हार्दि सुप्काम नाय गौर्वे अर्ठाव को अच्छे बुरे का निर्नायक बने और इमानदारी से आगे बढ़ते रहें फिर हम आपसे मिलेंगे किसी उत्तर साथ पत्तक अपना ख्यार परिवार नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकोन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेसं मिल जाए धन बात